नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपको दिर्जी सिंग स्वावित आपका MB हेल्टक्ष में दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी टिप बताने जा रहा हूँ जिससे दो दिन में आपके लंबे घने सुन्दर बाल हो जाएंगे दोस्तों मैं यह तो नहीuppbar की आपके बाल गुच्छे जैसे बढ़े हो जेंगे मगर आप अपने बालों को नाप सब्सक्रेंगे कि आपके कुछ बाल घने सुन्दर लंबे नशुरून दो दिन में हो गए हैं दोस्तों हमारी जिन्गी काफी बीजी होती है, खाने पीने का हम ध्यान नहीं देते हैं, और अपने बालों का खासकर हम भी ध्यान नहीं दे पाते हैं, और उपसे दूप, अन्य प्रकार के समसरे होती हैं, जिससे हम अपने बालों पर ध्यान नहीं दे पाते हैं, आईए जान वह बालों को पोशन नहीं दे पाते इसलिए बाल घने लंबे सुन्दतर नहीं हो पाते हैं दोस्तों अब हम जानेंगे कौन सा रामबन इलाच है दोस्तों हमारा पहला जो पाय है लेस्ट जी हाँ आपको यह बात अटपटी सी लग जोगी कि लेस्ट खाने में इस्तिमाल किय पोशन देने में काफी मदद करते हैं लेस्ट को बालों में लगाने से बहुत ही सहीता मिलती है यह हमारे बालों को पोशन देता है रूसी अटान में मदद करता है और साथ हमारे बालों की जड़ेगी मुझबूत करता है अगला अगला है नारेल के तेल का इस्तमाल भी पहले मैं आपको नारील के तेल के बढ़नाओं, करको जोड़ मुझाना है तेल बनाके शानिंग परदान है और किस्मी मोढ़न भी बचाता है आप जब भी नहाने जाए उससे एक घंटा पहले अपने बालों के नारियल तेल से अच्छे से मसाज करें इससे आपके बालों को ताकत मिलती है और उनकी जड़े भी मजबूत होती है दोस्तों आप मैं आपको मिशन बताता हूँ आप लेस्ट ले लीचिए एक बाल में उसके बाद आप इसमें नारियल तेल मिला जीचे और इसे अच्छे से मैश कर लें अपने बालों की जड़ में अच्छे से 15-20 मिट तक मसाज करें मसाज करने के पाद आप इसे छोड़ दे प्रियोग कर सकते हैं यह आपको काफी फैर देगा कि दोस्तों आपने देखा लेस्ट और नारियल के तेल से आप अपने बाल किस तरह घने सुंदर और लंबे बना सकते हैं तो दोस्तों यह ती कुछ घरेली वीडियो अगर आप को यह वीडियो अच्छी लगी हो प्लिस लाइक करें शियर करें सुस्क्राइब करें और फिर आपके सामने एक नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए इजाद दीजी मुझे नमस्कार